Hi friends, welcome to the desk Deva English spoken class. Friends, such, such as, in such a way, आज हम इन तीनों के बारे में सीखेंगे। हम सच के सारे इस्तेमाल आज सीखने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, सच का मतलब क्या होता है? सच, सच का मतलब होता है ऐसा या इस तरह का। सच एज का मतलब होता है ऐसे या उदाहरणतः, मतलब उदाहरण के तौर पर हम बोलते हैं ना कि जैसे मेरे पास बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि मोबाइल, टीवी, लैपटॉप, कैमरा, इस तरह से। और तीसरा है इन such a way, इस तरह से या ऐसे। ओके फ्रेंड्स, तो एक एक करके हम सारे सच का इस्तेमाल विस्तार से सीखने वाले हैं। सो वीडियो को क्यूट मत करना, पूरा वीडियो देखना, एंड तक देखना, तभी आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो पाएगा। Okay friends, so let's start the class of the day. Friends, such, such as, in such a way, इन तीनों का इस्तेमाल बहुत ही सिंपल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, कुछ भी मुश्किल नहीं है। बस हम सेंटेंसेस के द्वारा समझते जाएंगे, कॉन्सेप्ट क्लियर होता जाएगा। ओके फ्रेंड्स, सबसे पहला जो है सच। सच मतलब ऐसा या इस तरह का। ठीक है, जैसे हम बोलते हैं ना कि ऐसे लोग मुझे पसंद नहीं हैं, इस तरह के लोग मुझे पसंद नहीं हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह के सेंटेंसेस बनाने के लिए हम सच का इस्तेमाल करते हैं। ऐसे लोग मुझे पसंद नहीं हैं या इस तरह के लोग मुझे पसंद नहीं हैं, तो I don't like such people. ऐसे बच्चे मुझे पसंद नहीं हैं, I don't like such children. Okay friends, इसी तरह से हम सच का इस्तेमाल और भी बहुत सारे सेंटेंसेस के द्वारा समझते जाते हैं। मैंने ऐसा भयानक दृश्य कभी नहीं देखा था। I had never seen such a horrible sight. ऐसे लोग उसके दोस्त हैं। Such people are his friends. इस तरह के लोग मुझे अच्छे नहीं लगते हैं। I don't like such people. मैंने ऐसी कई कहानियाँ सुनी है। I have heard many such stories. इस तरह के लोग स्वार्थी होते हैं। Such people are selfish. मैं ऐसा काम नहीं करता। I don't do such work. हम मैं ऐसा काम नहीं करता, इसके बदले मैं इस तरह का काम नहीं करता। सच का मतलब फ्रेंड्स ऐसा या इस तरह का, दोनों तरह से हम बोल सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, अभी हम इसी तरह से सच एज का इस्तेमाल सीखेंगे। सच एज का मतलब होता है जैसे कि या उदाहरणतः। ओके फ्रेंड्स, जैसे हम बोलते हैं कि उसके साथ कई लोग हैं, जैसे कि Ramesh, Suresh, Rahul, Sunil. There are many people with him such as Ramesh, Suresh, Rahul and Sunil. मेरे पास कई चीज़ें हैं। I have many things such as laptop, camera, watch, mobile. मैंने तुम्हें कई चीज़ें दी हैं। I have given you many things such as laptop, watch, cycle, motorcycle, etc. हम सच एज वाले सेंटेंसेस में लास्ट में ईटीसी ज़रूर बोलते हैं। ओके, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। बहुत सारे त्यौहार भारत में मनाए जाते हैं, जैसे कि होली, ईद, दिवाली, दशहरा, गणपति, ईटीसी इत्यादि इत्यादि। Many festivals are celebrated in India such as Holi, Diwali, Ganpati, Dussehra, Eid, Vaisakhi, etc. Okay friends, ये था सच एज का इस्तेमाल। उम्मीद करता हूँ कि आपको सेंटेंसेस के द्वारा पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता होगा कि इसका इस्तेमाल हमें किस तरह से करना है और किस वे में करना है। ओके फ्रेंड्स, अभी तीसरा है इन सच अ वे, मतलब इस तरह से या ऐसे। जैसे बोलते हैं मैं ऐसे इस काम को करता हूँ, I do this work in such a way. उसने मुझे इस तरह से देखा कि मुझे प्यार हो गया। She saw me in such a way that I fell in love. तुम ऐसे बात करते हो कि मैं तुम्हें मना नहीं कर सकता। You talk in such a way that I can't refuse you. Okay friends, तो इस तरह से हम such such as in such a way का इस्तेमाल करते हैं। फ्रेंड्स, सिर्फ इतना ही काफ़ी नहीं है, हमारा काम है कॉन्सेप्ट को समझाना एग्जाम्पल्स के द्वारा, बट आपका काम है काफ़ी सारे प्रैक्टिस करना। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आप, उतना ही ज़्यादा आप इंग्लिश में इम्प्रूव करेंगे। ओके फ्रेंड्स, आपकी स्पीकिंग इंग्लिश उतनी ही ज़्यादा इम्प्रूव होगी जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे। कुछ भी, कोई भी भाषा सीखने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा बात करने या बोलने की ज़रूरत होती है। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आज का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा और आपको वीडियो भी अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को अच्छा लगने पर फ्रेंड्स लाइक कर दिया कीजिए। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप english sikhna chahte hain तो आपसे गुजारिश है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप ghar baithe english sikhe रहे। ओके फ्रेंड्स, तो अब तक का हमारा वीडियो देखने के लिए thanks, thanks a lot and धन्यवाद।